हाई फ्रेंड्स डेलिकेसिस ऑन दा प्लेट में आपका स्वागत है ये जो लड्डू आप देख रहे हैं दिखने में कितना टेम्टिंग दिख रहा है और खाने में उतना ही टेस्टी भी है ये रोज लड्डू है जिसे की हम आसानी से घर पर बना सकते हैं इसे आप तोहारो में जरूर बनाएं खास तोर पर दिवाली में तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं फ्रोज लड्डू बनाने के लिए एक कड़ाही में मैं डाल दूंगी करीब 100 ग्राम देसी घी इसे अच्छे से गरम हो जाने दे फिर इसमें डाल दूंगी करीब 500 ग्राम यानि के दो 300 ग्राम मिल्क पॉडर ले लिया है आप इसकी जगह चाहें तो इंस्टिंट मावा यूज कर सकते हैं ये क्विक रेसिपी के तौर पर मैं मिल्क पॉडर यूज कर रही हूं इस मिल्क पॉडर को थोड़ी थोड़ी मात्रा में इस कड़ाही में डालती रहूंगी और कड़ाही में डालकर नारियल के साथ अच्छे से मिक्स कर लूगी इसी तरह बाखी का बचा हुआ मिल्क पॉडर भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है मिल्क पॉडर यूज करने से एक बेनिफिट यह होगा कि मैं यहां पर फ्रेश कोकॉनट जो यूज कर रही हूं तो इसका मॉइस्चर यह पूरा सोख कर इस मिक्स्चर में बाइंडिंग जल्दी आने लगेगी आपको बहुत जादा देर तक पकाना नहीं पड़ेगा अगर आप डेसिकेड़ कोकॉनट यूज कर रहे हैं तब आप उसमें इंस्टेंट मावा का यूज करें अब इसे भी इस जल्दी से पक कर एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए इस मिक्षिर में यह देखिए एक अच्छी सी बाइंडिंग आ गई है मावा और नारियल अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसमें मैं डाल दूँगी करीब 125-500 ml तक रोज सिरप अब इस रोज सिरप को डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेना है और करीब 3-4 मिनिट तक इसे लगातार चलाते हुए भून ले इस पूरे प्रोसेस में मैंने आंच को एकदम धीमा रखा हुआ है ताकि यह मिक्ष्चर जो है तले में लगे नहीं अब आप देख सकते हैं इस मिक्ष्चर को कितना अच्छा गुलाबी रंग मिल गया है और कितना टेम्टिंग लग रहा है यह तो बाकी कब अच्छा हुआ भी रोज सिरप डाल दिया है मैंने इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है तीन से चार मिनिट तक भूनने के बाद जो रोज स चाहें तो थोड़ा सा ओल डाल कर भी इसमें मिठास बढ़ा सकते हैं या अपने फ्लेवर के हिसाब से रोज सिरप आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें तो यहां पर मैंने चीनी डाल दिया है और यह जो रंग है एकदम अट्रैक्टिव लग रहा है बहुत जादा अज़ा मच इलाइची पाउडर डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे की अच्छा फ्लेवर आजाएगा इस लड्डू में रोज फ्लेवर का तो अपना टेस्ट होता ही है लेकिन इलाइची पाउडर से इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा इंदिन स्वीट में बाइंड करते हुए लड़ू को तयार कर लें है अब लड़ू एक बाइंड हो जाया कोमे फार देशिकेड़ेड कोकोनट लीए हुआ है जो की मार्केट aan आसानी से मिलने वाजाता है लड़ू को इसमें फोड़ा सा पेट 물ें धाकि पर से जो दसेकेड़ चिपक जाएंगे उससे यह लड़ू और भी जादा अच्छे एट्रैक्टिव और टेम्टिंग दिखेंगे तो यहां पर हमारा एक लड़ू बनकर तयार हो गया है इस तरह से सारे लड़ू बनाकर तयार कर लें तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करें जरूर ट्राय करें यह रेसेपी और कमेंट करें अपने एक्स्पिरियंस के बारे में बेल बटन दबाना न भूले ताकि आपको आगे आने वाले सारे वीडियो इसका अपडेट मिलता रहेगा